हेलो फ्रेंड्स, एग्ज़ाम अचीवमेंट पर मैं करुणा आज आप सभी के लिए लेकर आई हूँ MCQ questions based on rajasthani लघुचित्र शैली क्लास ट्वेल्थ के लिए। हमारा पहला क्वेश्चन होगा दोस्तों, सीताराम बदन सिंह और नानक राम चित्रकार चित्रकला की किस शैली से संबंधित थे? सीताराम, बदन सिंह और नानक राम, इनका संबंध था किशनगढ़ शैली से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुपहसना चरित्र या सुपहसना चरियम भी इस ग्रंथ को बोला जाता है, तो ये क्या है? तो ये एक चित्रित ग्रंथ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, राजस्थानी चित्रकला का पहला वैज्ञानिक विभाजन किसने किया? ये थोड़ा सा बताने लायक क्वेश्चन है। राजस्थानी शैली को वैज्ञानिक विभाजन किया था आनंद कुमार स्वामी ने, और आनंद कुमार स्वामी ने तब राजस्थानी कला को और पहाड़ी कला को और मुगल कला को अपनी पुस्तक राजपूत पेंटिंग्स में अलग-अलग नाम से संबोधित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, चावंड शैली के प्रसिद्ध चितेरे नसीरुद्दीन ने रागमाला का चित्रण किस शासक के संरक्षण में किया था? तो दोस्तों ये वाला क्वेश्चन इससे पहले जो मैं राजस्थानी शैली पर एक सीरीज़ बना चुकी हूँ उसके अंदर भी था और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो किस शासक के संरक्षण में किया था? महाराणा प्रताप, दूसरा करण सिंह, तीसरा अमर सिंह और चौथा राज सिंह। तो इसका आंसर होगा अमर सिंह। उस, अ, इससे पहले जो मैंने ये क्वेश्चन डाला था उसके अंदर हमने अमर सिंह का नाम मेंशन किया था और चित्रकार का नाम पूछा था। यहाँ पर चित्रकार का नाम डाला गया है और आपसे शासक का नाम पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से वह चित्रकला शैली जिसमें हिंदू पौराणिक चित्र बने तथा कलाकार अपने चित्रों पर तिथि व नाम लिखता था। ये अभी तक के लिए एक बिल्कुल ही नया क्वेश्चन है आपके लिए। तो इसका अन-, अ, पहला ऑप्शन है जोधपुर, दूसरा बीकानेर, तीसरा मेवाड़ और चौथा बूंदी। इसका आंसर है बीकानेर। बीकानेर शैली में जो आर्टिस्ट थे वो अपने चित्र के साथ अपना नाम और तारीख डालते थे। अगला क्वेश्चन है, डॉक्टर श्रीधर अंधारे को किस शैली को प्रकाश में लाने का श्रेय दिया जाता है? ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो ऑप्शन है मेवाड़, दूसरा चावंड, तीसरा नाथद्वारा और चौथा देवगढ़। तो देवगढ़ शैली जो कि उपशैली है मेवाड़ शैली की, आ, उसको डॉक्टर श्रीधर अंधारे ने सबसे पहले परिचित कराया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उदयपुर के किस शासक ने चितौरों की, अ, चित्रों की ओवेरी नाम से एक विद्यालय स्थापित किया था? चितेरे बोलते हैं इसको, चितेरों की ओवेरी।
तो इसका पहला ऑप्शन है राज सिंह, दूसरा अमर सिंह, तीसरा करण सिंह और चौथा जगत सिंह। इसका आंसर रहेगा जगत सिंह प्रथम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डालू नामक चित्रकार किस शैली से संबंधित है? ये बहुत ही फेमस आर्टिस्ट है डालू। तो कोटा शैली से संबंध रखते हैं, बीकानेर से, नागौर से या फिर जयपुर से? तो इसका आंसर है कोटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची एक तथा सूची दो के साथ मिलान करें तथा नीचे दिए गए कोड को सही चुनें। ठीक है, सूची एक में शैली दी गई है और सूची दो में चित्र दिए हैं। तो नाथ द्वारा, किशनगढ़, जोधपुर, ढोला मारू, पिछवाई और बनी थनी। तो नाथ द्वारा में बच्चों पिछवाई बनता था, किशनगढ़ शैली में बनी ठनी चित्र बना है और ढोला मारू प्रसिद्ध चित्र है जोधपुर शैली का। तो आ का होगा दो और बा का होगा तीन और सा का होगा एक और आपका ऑप्शन दा सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किस चित्र शैली में नारियों को भी शिकार करते हुए दिखाया गया है? ऑप्शन है बूंदी, कोटा, मेवाड़ और जयपुर। तो शिकार दृश्य के लिए प्रसिद्ध शैली है कोटा, और कोटा एक ऐसी शैली है जहां पर पुरुषों के साथ साथ महिलाएं भी शिकार करते हुए चित्रित की गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये वाला क्वेश्चन भी थोड़ा थोड़ा सा मिलता जुलता इससे पहले सीरीज में आ चुका है। मथेरण व उस्ता कलाकारों ने किस शैली को पोषित किया? जैसलमेर, बीकानेर, जोधपुर या उनियारा? तो उस्ता कलाकारों का जो संबंध है वो किससे है? बीकानेर शैली से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किशनगढ़ शैली का प्रसिद्ध चित्रकार था कौन था? नंदलाल? बिल्कुल भी नहीं। जमुनादास, नागरीदास या फिर हसन? तो इसका आंसर है नागरीदास। नहीं बेटा, इस क्वेश्चन को मैं थोड़ा सा यहाँ पे करेक्ट करना चाहूँगी। नागरीदास किशनगढ़ शैली के चित्रकार नहीं थे, नागरीदास किशनगढ़ शैली के शासक थे। सावंत सिंह जिनका नाम था, सावंत सिंह ने अपने उपनाम नागरीदास से पिछहत्तर ग्रंथ लिखे थे, जिसको हम नागर समुच्चय के नाम से जानते हैं, और उस पर चित्रकारी की थी निहाल चंद ने। लेकिन कुछ किताबों में नागरीदास को एक चित्रकार के रूप में दिखाया गया है किशनगढ़ शैली में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पक्षियों को महत्व देने वाली चित्रशैली है बूंदी शैली, जयपुर शैली, चावंड शैली या फिर देवगढ़ शैली। तो इसका आंसर होगा बूंदी शैली। पक्षियों, अच्छा याद रखना बच्चों, पक्षियों के चित्रों की अगर बात होगी तो बूंदी शैली और शिकार दृश्यों की अगर बात होगी तो कोटा शैली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध चित्र ढोला मारू की शैली है। देखिए ढोला मारू हमने निसारदी ने बनाया मेवाड़ शैली में, लेकिन अगर ढोला मारू फेमस चित्र अगर पूछा जाए तो वो जोधपुर का है। ये दोनों क्वेश्चन आप डिफरेंस समझ लेना। पूरी राजस्थानी शैली में सबसे ज़्यादा फेमस ढोला मारू जो चित्र है वो जोधपुर शैली में बने हैं और मेवाड़ शैली में भी निसारदीन आर्टिस्ट ने ढोला मारू का चित्र बनाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिछवाई कलाकृतियों में बने चित्र उद्धत किए गए हैं, यानी कि किस पर बनाए गए हैं? ठीक है, राजपूतों के जीवन पर, नारी सौंदर्य पर, रामायण पर या फिर भगवान कृष्ण के जीवन पर। तो इसका सही आंसर है भगवान कृष्ण के जीवन पर। ये सेम क्वेश्चन इससे पहले सेट में था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिछवाई चित्रांकन किस चित्रकला शैली की विशेषता है? तो बिना सोचे समझे नाथ द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की मोनालिसा कहा जाने वाला चित्र बनी ठनी का संबंध किस कला शैली से है? मुझे नहीं लगता मुझे बताने की ज़रूरत है, अगर आपने मेरी पहली वीडियो देखी है तो इसका आंसर है किशनगढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुमार स्वामी ने राजपूत चित्रकला शैली का वैज्ञानिक विभाजन किस पुस्तक में प्रस्तुत किया? इसी की डिटेलिंग मैंने अभी ऊपर की है। पुस्तक का नाम है राजपूत पेंटिंग्स। हाड़ौती स्कूल से संबंधित शैली है कोटा, बूंदी, एक व दो, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा एक व दो, यानी कि दोनों, ऑप्शन सा। कोटा और बूंदी दोनों शैलियों का संबंध हाड़ौती स्कूल से है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, असंगत युग्म को छांटिए। हीरानंद का संबंध बता रखा है सुपासनाचर्यम से, साहबदीन का रागमाला से, मनोहर व साहबदीन का आर्ष रामायण से और इनमें से कोई नहीं। तो इसके अंदर ये सारी बातें सही कह रहे हैं। मनोहर व साहबदीन ने आर्ष रामायण पर चित्रांकन किया है, साहबदीन ने रागमाला पर किया है और सुभाष नजरियम हीरानंद। इनमें से कोई भी ऑप्शन को हम सेलेक्ट करेंगे ऑप्शन दा। तो दोस्तों ये था हमारा राजस्थानी शैली का M C Q based set one. इस तरह से हम हर शैली के कुछ सेट लेकर के आएंगे जिससे कि आप अपनी तैयारी अच्छे से कर पाएंगे बोर्ड परीक्षाओं के लिए। तो दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो अपना प्यार मेरी वीडियो को देते रहें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें और अगर आपको इनमें कोई दिक्कत लगती है, परेशानी लगती है तो आप कमेंट बॉक्स में मैसेज छोड़ सकते हैं।
नेक्स्ट वीडियो तक के लिए सभी को बाय।